बठिंडा मिलिट्री स्टेशन में फायरिंग की घटना के दौरान एक आर्टिलरी यूनिट के चार जवानों की गोली लगने से मौत हो गई। कर्मियों को कोई अन्य चोट या संपत्ति के नुकसान क्षति की सूचना नहीं है। बताया जा रहा है कि घटना सुबह चार बजकर पैंतीस मिनट पर हुई है। भारतीय सेना ने कहा कि इलाके को सील कर दिया गया है और मामले के तथ्यों को स्थापित करने के लिए पंजाब पुलिस के साथ संयुक्त जांच की जा रही है। दो दिन पहले गायब हुए 28 राउंड के साथ एक आईएनएसएएस राइफल के शामिल होने के संभावित मामले सहित सभी पहलुओं का पता लगाया जा रहा है। पंजाब के बठिंडा मिलिट्री स्टेशन में आज तड़के फायरिंग की घटना में चार जवानों के मारे जाने की खबर है। सेना की दक्षिण पश्चिमी कमान ने एक बयान में कहा कि इलाके की घेराबंदी कर दी गई है और त्वरित प्रतिक्रिया दल तलाशी अभियान चला रहे हैं। सेना के बयान में कहा गया है कि बठिंडा मिलिट्री स्टेशन के अंदर बहुत सुबह करीब चार बजकर पैंतीस मिनट पर फायरिंग की घटना की सूचना मिली। स्टेशन क्विक रिएक्शन टीमों को सक्रिय कर दिया गया, इलाके को घेर लिया गया है और सील कर दिया गया है। तलाशी अभियान जारी है। पंजाब पुलिस के सूत्र के अनुसार बठिंडा में आर्मी कैंट के सभी एंट्री गेट बंद कर दिए गए हैं। करीब दो दिन पहले 28 कारतूस वाली एक इंसान राइफल गायब हो गई थी। इंसास राइफल गायब हो गई थी। इस घटना के पीछे सेना के कुछ जवान हो सकते हैं। बठिंडा मिलिट्री स्टेशन के अंदर फायरिंग में चार जवानों की मौत के बाद इलाके को सील कर दिया गया है। सेना का तलाशी अभियान जारी है। पंजाब पुलिस सूत्रों का कहना है कि बठिंडा मिलिट्री स्टेशन फायरिंग की घटना में कोई आतंकी एंगल नहीं है।